एवरीवन, हम लोग आज लेक्चर नंबर फोर पे हैं जहाँ पे कर्व पढ़ रहे थे। तो आज का टॉपिक हम लोग देखने वाले थे कॉर्ड डिफिनीशन के बारे में कि कॉर्ड डिफिनीशन है क्या, ठीक है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं कॉर्ड डिफिनीशन को कि it is defined as an angle subtended at the centre of the curve by a chord of specified length. कल का लेक्चर अगर आप देखे होंगे तो वहाँ पे क्या था कि हम लोग आर्क डिफिनीशन पढ़ रहे थे। आर्क डिफिनीशन में क्या होता था कि एंगल का जो मान है वो एंगल पे डिपेंड कर रहा था, क्या इसका आर्क लेंथ। अगर 360 डिग्री था तो उसका आर्क लेंथ कितना हो जाता है, टू पाई आर हो जाता है, यानी एक सरकमफ्रेंस के बराबर हो जाता है। यही थीटा का मान अगर घटेगा बढ़ेगा तो उसी के अकॉर्डिंग उसका आर्क लेंथ डिफाइंड होगा, ठीक है। उसी तरह से सेम प्रोसेस से सेम प्रोसेस से यहाँ पे किसका लेंथ को करेंगे, कॉर्ड का लेंथ को करेंगे, ठीक है। मतलब किसके लेंथ को फाइंड आउट करेंगे, कल आर्क लेंथ फाइंड आउट कर रहे थे, आज कॉर्ड लेंथ को फाइंड आउट करेंगे। कॉर्ड मतलब समझते हैं, कॉर्ड यही तो कॉर्ड है, ये जो आर्क और को ये आर्क है। यहाँ पे क्या था, पॉइंट ऑफ कर्वेचर था, टी वन जिसको बोलते थे, फर्स्ट लेक्चर में देखे होंगे। यहाँ पे क्या होता था, टी टू होता था, जिसे पॉइंट ऑफ टाइजेंसी के नाम से जानते थे। तो टी वन आपका पॉइंट ऑफ कर्वेचर हो गया, टी टू आपका पॉइंट ऑफ टाइजेंसी हो गया। तो टी वन से टी टू को मिलाने वाले को हम लोग क्या बोलते थे, कॉर्ड बोलते थे, वही आपका लॉन्ग कॉर्ड कहलाता था। तो कॉर्ड डेफिनेशन क्या है कि इस एंगल पे, किसी एंगल पे इसका लेंथ कितना होगा, है ना। तो क्लियर है बाबू, आगे बढ़ाएँ इस टॉपिक को। चलिए, तो यहाँ पे क्या है, ये लेंथ है, ये इसको हम जो कॉर्ड लेंथ है उसको किससे डिनोट कर दिए, एल से डिनोट कर दिए, मतलब एल है। तो it is defined as an angle subtended at the centre of the curve by a chord of specified length, ठीक है। अब इसको प्रूफ कैसे करेंगे, मतलब इसका वैल्यू कैसे लाएँगे। तो जो आपको ये दिख रहा होगा एक ट्रायंगल के फॉर्मेशन में दिख रहा होगा, ट्रायंगल दिख रहा है, चलिए दिख रहा है। उसके बाद हम इसको इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं, ये एल बटा टू है, जब पूरा एल है तो हाफ कितना हो जाएगा, एल बटा टू हो जाएगा। एक सेकेंड इसको मिटा के लिखते हैं, ये कितना हो जाएगा, एल बटा टू हो जाएगा। तो इसको आप इस तरह से देखिए तो ये हो गया आपका डिग्री ऑफ कर्व था, एगो एंगल कितना था, डिग्री ऑफ कर्व था, तो हाफ ले रहे हैं तो क्या हो जाएगा, डी सी बाई टू हो जाएगा। ये लेंथ कितना हो जाएगा, एल बटा टू हो जाएगा। ये रेडियस कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो ये है आपका ओ पॉइंट, ये है आपका टी पॉइंट, ये है आपका पी पॉइंट। तो ओ पी टी कौन सा त्रिभुज में हम लोग चलेंगे, त्रिभुज ओ पी टी में चलेंगे। त्रिभुज ओ पी टी है जो एक क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है, है ना, नब्बे डिग्री वाला कोण वाला ट्रायंगल है। तो उस ट्रायंगल का क्या होता है, मतलब फार्मूला बताइए कि sine theta is equal to क्या होता है, तो sine theta is equal to P बटा एच होता है। क्या होता है, पी बटा एच। अच्छा, ध्यान से सुनिएगा बाबू, पी बटा एच एंगल के सामने वाला पी कहलाता है, एंगल के सामने वाला पी कहलाता है, और जो बच गया वो एच है, ठीक है। तो एंगल के सामने एल बटा टू ई पी है, एल बटा टू क्या हो गया, पी हो गया, और जो सबसे बड़ा होता है वो क्या होता है, एच होता है। या आप जैसे समझते होंगे वैसे समझिए। तो हम ऐसे समझते हैं कि एंगल के सामने वाला, अ, जो होता है वो क्या होता है, पी होता है, और नीचे वाला क्या होता है, बी होता है, और जो सबसे बड़ा, अ, लेंथ होता है वो आर, अ, हाइपोटेनियस होता है, ठीक है। तो इस तरह से पहचानते हैं। तो एंगल वाला सामने वाला एल बटा टू हो गया, ये हो गया। तो sine theta is equal to D C बटा टू, यहाँ एंगल कितना है, थीटा कितना है, डी सी बाई टू, मतलब एक कर्व का लेंथ कितना था, डी सी हम लोग बोलते थे, degree of curve, D C मतलब डिग्री ऑफ कर्व। तो एक पूरा डी सी था तो हाफ कितना हो जाएगा, डी सी बाई टू, यानी साइन डी सी बटा two is equal to L बटा टू। कोई दिक्कत, एल बटा टू बटा आर, यानी एल बटा टू क्या है, एक यहाँ से यहाँ तक का लेंथ यानी पी का वैल्यू है, पी बटा एच में, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। अब आते हैं, आप जानते होंगे कि अगर एंगल का मान कमता है तो वो थीटा के बराबर ही हो जाता है, ऐसा पढ़े होंगे आप, ठीक है। तो साइन थीटा को हटाकर हम डी सी बाई टू ही लिख दिए, एल बटा कितना हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, ठीक है। चलिए टू से टू ही कैंसिल आउट हो गया, D C is equal to L बटा आर, जो रेडियन में है उसको हम लोग थीटा में बदलने के लिए पाई बटा एक सौ अस्सी से गुना करते हैं, सॉरी एक सौ अस्सी बटा पाई से गुना करते हैं, तो क्या हो गया एक सौ अस्सी बटा पाई। अच्छा कोई सोच रहे हैं सर पिछला में तो तीन सौ अस्सी ब-, तीन सौ साठ बटा टू पाई लिखे थे, तो ये कट के तो एक सौ अस्सी बटा ही पाई होगा, तो एक सौ अस्सी बटा पाई इंटू एल बटा आर, ठीक है, गुना कर दिए, डिग्री में आ गया। अब वही कहानी जो कल पढ़े थे, कल क्या पढ़े थे कि एल का मान हम अलग अलग निकालते हैं, तीस मीटर का चेन और बीस मीटर का चेन। तो एल का वैल्यू जब तीस पुट कीजिएगा तो ही सत्रह सौ अठारह वाला जिसको हम बोले थे क्या कि सत्रह सौ बीस बटा आर बोल दीजिएगा, और बीस मीटर का रखेंगे तो कितना आ जाएगा ग्यारह सौ पैंतालीस पॉइंट नाइन टू, जिसको बोले थे ग्यारह सौ छियालीस बटा आर लिखिएगा, ठीक है। तो यही डिग्री ऑफ कर्व आ गया। तो दोनों तो सेम ही है, बस प्रोसेस अगल, अलग है। कल हम लोग आर्क मेथड से निकाले थे, आज कॉर्ड मेथड से निकाले हैं। कल हम लोग आर्क मेथड से निकाले थे, आज कॉर्ड मेथड से निकाले हैं। फार्मूला, जो फार्मूला आया है वो दोनों का एक ही चीज निकल के आया है, दोनों को याद रखना। कभी-कभी एग्जाम में इसी को प्रूफ करने के लिए कह देता है, तो दोनों में देखिए एक क्लियरिटी से एक, अ, ट्रिक के जैसा बता देते हैं ताकि आप इसको याद रख पाए, ठीक है। सबसे पहले बोलेगा, अगर आपके आपसे बोल दिया कि आर्क वाला बताओ, क्या वाला बताओ, आर्क से निकालने के लिए डिग्री ऑफ कर्व बताओ कैसे हम लोग निकालेंगे, या प्रूफ करो, कुछ भी क्वेश्चन बना सकता है। तो प्रूफ करने के लिए सीधा सीधी एक चीज याद रखिएगा आर्क वाला में, आर्क वाला में याद रखिएगा कि length, arc length is equal to क्या होता है, आर्क लेंथ is equal to क्या होता है, आर इंटू थीटा।
बस आर इंटू थीटा इतना याद रखना है। उसमें क्या रखना है, sine theta is equal to P बटा एच, उस पे कॉर्ड वाला पे, ठीक है, बस यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ से आर बटा theta R, L is equal to R बटा थीटा, और थीटा का मान D C degree of curve, तो यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे, जैसे जैसे बताए थे वैसे वैसे कर लीजिएगा, ठीक है। और उसी तरह से यहाँ पे, यानी दोनों में ट्रिक क्या है, एक में याद रखना है क्या कि आर्क लेंथ क्या होता है, और दूसरा में याद रखना है साइन थीटा पे लगा के, यही दोनों कहीं पे नोट रखिएगा, बाकी तो लिखा ही जाएगा। डिफिनीशन की बात करें तो जो एंगल को, जो कॉर्ड को डिफाइन करेगा कॉर्ड डिफिनीशन, जो आर्क को डिफाइन करेगा आर्क डिफिनीशन। क्लियर है, क्लियर होगा। चलिए अब दोनों का यूजेज कहाँ है, जैसे कॉर्ड डिफिनीशन आर्क डिफिनीशन ऐसा तो नहीं ना कि कोई शौक के लिए बना दिया होगा, उसको मन किया कि चलो कॉर्ड से बना देते हैं, या चलो मन करता है तो आर्क से बना देते हैं, उसका कुछ यूजेज पर्पस लेकर ही किसी चीज़ को बनाया जाता है। तो जो कॉर्ड डिफिनीशन का यूज होता है वो रेलवे ज्योमेट्रिक डिजाइन में होता है, जो रेलवे पढ़ाए हैं ना बिल्डिंग मटेरियल में, तो वहाँ पे यूज किया जाता है। Chord definition is use for railway geometric design, arc definition is use for highway geometric design, ठीक है। तो हाईवे ज्योमेट्रिक डिजाइन के लिए हम लोग arc definition, geometric railway, railway का ज्योमेट्रिक डिजाइन के लिए हम लोग कॉर्ड डिफिनीशन, और इसका हाईवे का ज्योमेट्रिक डिजाइन के लिए आर्क डिफिनीशन का यूज करते हैं। तो ये आपके एमसीक्यूज में आ सकते हैं, इसलिए क्वेश्चन बना दिए यहाँ पे, ठीक है। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आ रहा है यहाँ पे कि relation between element of sir, simple circular curve, उसमें जो जो आप टॉपिक देखे थे उससे कुछ छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स आते हैं। ध्यान से सुनिएगा क्या बोल रहे हैं। जो अभी आप इतना नाम देखे थे, पॉइंट ऑफ टेंजेंसी क्या होता है, लॉन्ग कॉर्ड क्या होता है, मिड ऑर्डिनेट क्या होता है, अपेक्स डिस्टेंस क्या होता है, ये सब पढ़े थे। तो उसी को यहाँ पे element of simple circular curve बोल रहे हैं। लेंथ ऑफ कर्व है, लॉन्ग कॉर्ड है, टेंजेंट डिस्टेंस पढ़े थे, मिड ऑर्डिनेट पढ़े थे, पीछे क्या होता है जब पढ़ाए थे, उसके बाद अपेक्स डिस्टेंस पढ़ाए थे क्या होता है, ये सब का फॉर्मूला आता है और सब पे क्वेश्चन बनता है। ध्यान से सुनिएगा, सब का न्यूमेरिकल बनता है। तो न्यूमेरिकल तो इस पेज में नहीं दिए, प्रैक्टिस करवाएंगे, आप बेफिक्र रहें, ठीक है। बस आपका सपोर्ट चाहिए, हम, अ, हर कुछ चर-, करवाने के लिए तैयार हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए लेंथ ऑफ कर्व, तो लेंथ ऑफ कर्व क्या फॉर्मूला क्या था, तो ये तो आपको याद है, अभी जस्ट निकाले L is equal to pi A pi R phi बटा एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। या आप ऐसा पढ़ते हैं ना बाबू, थीटा अपॉन तीन सौ साठ गुने टू पाई आर पढ़ते थे, ए जो एल, अरे नहीं नहीं समझ में आया, देखिए हम समझाते हैं।
देखिए इस तरह से पढ़ते होंगे ना, अ, जो मान लीजिए कि एल इजकल टू तीन सौ साठ डिग्री पे डिनोट कर रहा है, length of curve, length of curve कितना होता है, तो ए, अरे कैसे याद करवाएँ, टेंथ में पढ़े होंगे, थीटा बटा तीन सौ साठ गुने two pi R, two pi R होता है, यही कट गया एक सौ अस्सी डिग्री से, और यहाँ पे आर जो है टू पाई आर, और थीटा है जिसको फाई से बोल रहे हैं, तो वही वाला फॉर्मूला है, बस लेंथ ऑफ कर्व बस खाली यहाँ पे फाई कर दिए तो उसी में लोग गड़बड़ा गए होंगे, और टू से काट के एक सौ अस्सी ला दिए, तो लेंथ ऑफ कर्व का ये फॉर्मूला आपको पता होगा, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं ना है इसमें, ये फॉर्मूला ही है, थीटा बटा तीन सौ साठ टू पाई आर पढ़ते होंगे, ठीक है। या इसको हम ऐसे बना के देख सकते हैं, L, L is equal to R theta, ठीक है। तो यहाँ पे L is equal to R theta, R theta, यहाँ पे हम इसको किससे करते हैं, थीटा को रेडियन डिग्री में बदलने के लिए क्या करते थे हम लोग, पाई बटा टू पाई बटा कितना, तीन सौ साठ डिग्री ना, तीन सौ साठ डिग्री यानी पाई बटा एक सौ अस्सी डिग्री, तो इसको काटेंगे तो उतना ही आ जाएगा, एक सौ अस्सी ही आ जाएगा। तो इस तरह से हो गया पाई आर फाई बटा एक सौ अस्सी डिग्री, तो इस तरह से भी निकालिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या देख रहे देखना है यहाँ पे, ये तो पहला तो पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट पे आते हैं, लॉन्ग कॉर्ड। लॉन्ग कॉर्ड कैसे निकालेंगे, लॉन्ग कॉर्ड क्या था पहले जो याद रखिए कि लॉन्ग कॉर्ड था कौन, तो याद ये वाला फिगर हमेशा याद रखना है, जो कल बताए थे ना, इस तरह से ऐसे कर करके ऐसे करके, ठीक है, ये वाला फिगर हमेशा याद रखना है। ये वाला पॉइंट ऑफ, ये क्या था, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन था, ये आपका लॉन्ग कॉर्ड था, यही आपका लॉन्ग कॉर्ड था, ठीक है, जिसको दूसरे पेन से बना देते हैं। देखिए ये भी वाला आपका लॉन्ग कॉर्ड था, ये वाला ब्लू वाला, ठीक है, यही आपका लॉन्ग कॉर्ड था। तो इसी का लॉन्ग कॉर्ड का लेंथ कितना होगा बताइए, लॉन्ग कॉर्ड का लेंथ कितना होगा, तो इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो डिवाइड किए थे तो sine theta is equal to क्या लगाए थे, एल बटा टू, आधा क्या होगा, एल बटा टू होगा, अपॉन रेडियस पी बटा एच होता है ना, तो पी बटा एच, एल बटा टू अपॉन आर, अभी तो प्रूव करवा रहे थे साइन फाइव बाई टू। तो यहाँ से हम एल का मान निकाल ले, यहाँ से एल का मान कर दे तो एल इजकल टू क्या हो जाएगा, ए, ए कितना हो जाएगा, देख लीजिए, मतलब क्रॉस ये ये पहले समझ में आया कैसे निकाल रहे हैं, नहीं समझ में आया, देखिए एक बार फिर से ट्राई करते हैं आपको लॉन्ग कॉर्ड कैसे निकाले जो वाला बताने के लिए। देखिए कल ये वाला फिगर पढ़े थे ऐसे ऐसे वाला, ये ये चीज़ समझे थे ना, समझाने की जरूरत नहीं ना इसको, ठीक है। ये लॉन्ग कॉर्ड था, यहाँ से हम एंगल बीच से ऐसे डिवाइड कर देते थे, और इसको हम डी सी बाई टू बोलते थे, क्यों, क्योंकि हाफ कर दिए, ये पूरा एल था तो इसको एल बटा टू कर देते, तो इसको अगर हम बाहर करते थे तो कुछ इस तरह से हो जाता था। ये डी सी बाई टू हो गया, ये क्या हो गया आपका, एल बाई टू हो गया, ए आर हो गया। तो यहाँ से साइन थीटा लगा दीजिए, तो साइन फाइव बटा टू, यहाँ पे डिग्री बाई टू कर्व को फाइव से डिनोट कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो फाइव बटा टू साइन फाइव बटा टू, साइन इजकल टू क्या होता है, पी बटा एच। पी का वैल्यू कितना, सामने वाला कर्व को पी बोले थे, और एच का वैल्यू कितना, आर, तो एल बटा टू बटा आर होगी। अब समझ में आ गया, तो एल का वैल्यू यहाँ से निकाल दीजिए, तो क्या हो जाएगा, टू गुना में भागा में, तो गुना में two R sine phi by two, यही आंसर हो गया। तो लॉन्ग कॉर्ड का फार्मूला याद रखिएगा, खाली फार्मूला याद रखना है, कैसे निकालना है उसको याद नहीं रखना है, फार्मूला याद रखना है कि लॉन्ग कॉर्ड का फार्मूला क्या होता है। पहले लेंथ ऑफ कर्व का कमेंट सेक्शन में बताइए क्या होता है, पाई आर फाइव बटा एक सौ अस्सी डिग्री, या सीधे आपको अगर टेंथ वाला याद होगा तो वही याद रखिएगा, तीन सौ साठ बटा टू पाई आर, हमको तो यही याद रहता है, इसी से हम वहीं पे बना देते हैं। काटे एक सौ अस्सी डिग्री हो गया, थीटा को फाइव लिख दिए, अब हम इसको पढ़ लेते हैं, तो वो पढ़ना ज़्यादा आसान होता है, थीटा बटा तीन सौ साठ टू पाई आर, ठीक है। इसको मैं आर फा, पा, आर पाई आर फाइव बटा एक सौ अस्सी, बात वही है, ये रैंडम मतलब ऐसे रैंडम में होता है ना, वैसे याद हो जाता है, थीटा बटा तीन सौ साठ टू पाई आर, ठीक है, ऐसे करके, या आपको जैसे याद हो वैसे याद कर लीजिएगा। लॉन्ग कॉर्ड का फार्मूला बताइए, two R sine phi by two, two R sine phi by two, clear है। चलिए टेंजेंट डिस्टेंस का।